नमस्कार। राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण के पीएमजे मोबाइल एप्लीकेशन से आयुष्मान कार्ड बनाना हो गया है अब और भी आसान। इस पीएमजे ऐप के माध्यम से गांव या वार्ड स्तर तक के लाभार्थियों की सूची को देख सकते हैं। लाभार्थियों के आयुष्मान कार्ड की वर्तमान स्थिति को जान सकते हैं। फेस ऑथ या ओटीपी के माध्यम से आधार ई केवाईसी कर सकते हैं तथा ऑथेंटिकेटेड सभी आयुष्मान कार्ड्स को डाउनलोड, प्रिंट और शेयर भी कर सकते हैं। आइए जानते हैं ऐप डाउनलोड एवं ऐप पर रजिस्टर करने की प्रक्रिया। सबसे पहले गूगल प्ले स्टोर से दो mobile application Aadhaar face RD app एवं पीएमजे ऐप इंस्टॉल करें। ध्यान रखें, नंबर एक, आपका मोबाइल फोन एंड्रॉयड वर्जन 9 अथवा उससे अधिक का होना चाहिए। नंबर दो, आधार फेस आरडी ऐप को केवल इंस्टॉल करने की जरूरत है। इंस्टॉल करने के बाद पीएमजे ऐप आपसे मोबाइल लोकेशन उपयोग करने की अनुमति मांगेगा, जहां आप allow PMJ to access this device's location पर क्लिक करें। अब स्क्रीन पर एनएचए डेटा शेयरिंग पॉलिसी दिखाई देगी, जिसे ध्यान से पढ़कर एक्सेप्ट पर क्लिक करें। अगले पेज पर दाईं ओर लॉगिन का विकल्प दिखाई देगा, उस पर क्लिक करें। लॉगिन पेज पर अपनी भाषा को चुनने के बाद स्वयं को एक ऑपरेटर के तौर पर लॉगिन करने का विकल्प चुनें। अपना 10 अंकों का रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर एंटर करें और नेक्स्ट बटन पर क्लिक करें। अब मोबाइल पर प्राप्त 6 अंकों के ओटीपी को एंटर करें और यदि आपको ओटीपी प्राप्त ना हो तो नीचे दिए गए रीसेंड ओटीपी पर क्लिक करें। इसके बाद आपको 4 अंकों का एक लॉक पिन बनाना होगा और यही पिन प्रत्येक बार ऐप का उपयोग करते समय एंटर करना होगा। इस प्रकार रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया पूरी हो जाती है। आइए अब जानते हैं पीएमजे ऐप के माध्यम से आयुष्मान कार्ड बनाने की प्रक्रिया। आयुष्मान कार्ड बनने की प्रक्रिया दो चरणों में पूरी होती है। पहला चरण, सर्च एंड ऑथेंटिकेट। सबसे पहले आप लाभार्थी का विवरण या तो उसकी आईडी जैसे आधार कार्ड, राशन कार्ड इत्यादि से या उनकी लोकेशन डिटेल्स जैसे राज्य, जिला, ब्लॉक एवं गांव एंटर कर सर्च करें। इसके बाद लाभार्थियों को ऑथेंटिकेट करने के लिए ऑथेंटिकेशन टाइप में दिए गए विकल्प में से मोबाइल ओटीपी या फेस ऑथ का चयन करें। आइए जानते हैं सर्च बाय आईडी विकल्प से आधार ई केवाईसी करने की प्रक्रिया। अब लॉगिन करें। होम पेज पर सर्च बाय आईडी विकल्प पर क्लिक करें। अगले पेज पर लाभार्थी का राज्य और फिर आईडी टाइप जैसे आधार, फैमिली आईडी या पीएमजे आईडी चुनें। इनमें से कोई भी एक विकल्प चुनकर संबंधित आईडी नंबर एंटर करें और गेट डिटेल्स बटन पर क्लिक करें। अब आपको उस आईडी से संबंधित परिवार के सभी सदस्यों की सूची उनके आयुष्मान कार्ड की स्थिति के साथ नीचे स्क्रीन पर दिखाई देगी। यहां आप देख सकते हैं ऐसे सभी लाभार्थी जिन्हें पीवीसी आयुष्मान कार्ड मिल गया है।
उनके आगे डिलीवर्ड लिखा होता है। इन्हें सूची में गहरे हरे रंग में दिखाया गया है। वे सभी लाभार्थी जिनका आधार ई केवाईसी हो गया है, उन्हें ऑथेंटिकेटेड दिखाया गया है और उन सभी के आयुष्मान कार्ड डाउनलोड करने की स्थिति में है। इन्हें हल्के पीले रंग में दिखाया गया है। यदि लाभार्थियों के विवरण आधार से जुड़े हुए हैं तो वे सभी लिंक्ड लाभार्थी हैं तथा इन्हें सूची में नीले रंग में दिखाया गया है। यदि लाभार्थियों के विवरण में आधार संख्या उपलब्ध नहीं है तो वे सभी नॉन लिंक्ड लाभार्थी हैं तथा सूची में इन्हें ग्रे रंग में दिखाया गया है। ऐसे सभी लाभार्थी जिनका ई केवाईसी रिक्वेस्ट स्वीकृति के लिए पेंडिंग है, सूची में उन्हें लाल रंग में दिखाया गया।